Hello friends, Engineering Mechanics अत्वा Applied Mechanics आ सब्जेक्ट नो चोथु चेप्टर Centroid अत्वा Center of Gravity इना विशे आजना सेशन मा परे चर्चा करीशुं चेनी अंदर त्रोन बाबोतो कवर करवानी चे Number 1, Definition and Difference between Centroid and Center of Gravity Axis of Reference and Axis of Symmetriate लेशुं अने केटलाग 10 Most IMP Example जे आ चेप्टर माँ थी Almost बद्धी एक्जाम मां कुछाई चे तो सौथी पेला जो ये Centroid एटले सुम तो Centroid एटले कोई पने एक plain surface होई सपाटी होई जेमके चोरस, लमचोरस, वर्तूर, त्रिकोण तो ते सपाटी जे चे एने आकुरूतीनू समग्र क्षत्रा फाल्क जियांगर केंद्री थेल होई एने केवाई मध्य केंद्र अथ्वा क्षत्रा केंद्र अथ्वा Centroid वेर दा एरिया इस एजूम तो भी वेरेज गुरूत्वा केंद्रा एटले के सेंटर अफ ग्रेवीटी एटले कोई पॉन घन वस्तू होई जेमके लंब घन, समगन, शंकू, अध्वा गोलक एबती चेज, एन्नू दढ़ जियांगर केंद्री थेल होई इने केवाई गुरूत्वा केंद्रा अब इमाँ फर्क सुछे, सेंटर अटले एटले एडिया केंद्री थेल होई आने सेंटर अफ ग्रेवीटी एटले मास केंद्री थेल होई एए पॉइंट इन्ने केवाई सेंटर अफ ग्रेवीटी फोर एग्जांपल के लग बेजिक शेप चुईए धारोक्या लंब चोरस चे तो एनू मध्यकेंद्र अध्या वच्चे हैंशे तो एए फाइंड करवा माटे एना जे डागोनल छे ए ड्रो करवाना एना विकरन द्रो करिए एले ए जिहां क्रोस थाई पुइंट एनने केवाई एन्हों मध्य केंद्र अथवा चेに लाइन अथे धाक्लías टिस प्रे नियुके करने याख कर वाई अग्समा थी तो को सिंसर हमें प्रेक्सर के चे वे इनने केवाई याट्या प्रेक्स और गूर तो आ डाइमेंशन थसे b by 2 अन्य आ डाइमेंशन धारों के a होई height तो आज डाइमेंशन चे a थसे a by 2 तो आन्य केवाई एन्य सेंटर ओफ ग्रेविटी ना याम एना कोडिनेट आ थे कि रेक्टेंगल माटे एविट ट्राइंगल होई तो एन्य हाइट दारों के h चे, width b चे तो एन्य सेंटर ओफ ग्रेविटी आज याम वच्चे क्या कासे तो ए लोकेट करवा माटे आपने पहला x-axis और y-axis ड्रो करिए और y-axis और x-axis ड्रो करी और पच एन्य सेंटर ओफ ग्रेविटी क्या चे मुकी देए तो एन्य सेंटर ओफ ग्रेविटी ना कोडिनेट याम फाइन करवा होई तो आउड याम वच्चे क्या करें शकाई यह मत्यग वी लाइन अड्रो करो एक्सिस ड्रो करो और आ डिस्टंस जे था से याम वच्चे नो डिस्टंस ये बी भाई 3 है यह वीर्थ नो त्री जो पागस है और आ हाइट विल भी वन थर्ड ओफिस टोटल हाइट यह कूल हाइट होई इन्या त्री जापाग जटली यह एल्ले के आपनी याद राखवानों छे रेडियस आर होई तो आ डिस्टंस थाई फोर आपोन थ्री पाई जटलू थसे आन्या अपनी याद राखवानों छे रेडियस आर होई तो आ डिस्टंस थाई 4R अपोन थ्री पाई एने के वाई एकस बार अन्या डिस्टंस थाई 4R अपोन थ्री पाई एने के वाई बार आप quarter circle माटए छे ढरोंके आविडिते half circle होई तो केटलू थाई तो इनू सेंटर अफ ग्रिविटी आहियां क्या कसे है एनि एक्सिस ड्रो करिये तो आविडिते Cancer Zone करी शकाई आने Y-axis औने X-axis ड्रोक करो आविरत आम तो एननू radius आर होई तो X याम केटला थासे ए फोर आर पॉन 3.5 थासे आ डिस्टंस आडू सेमी सरकल छे आड़ू सेमी सरकल वोगे तो सु थासे एतामें ड्रोकरी शक्सो एनों सेंटर ओफ ग्रेविटी अयां क्या कसे तो एना एक सियाम जे छे ए आर थासे आने वाई याम जे छे ए थासे फ़रार अपन थ्रीपाई एन यां लोकेटन थी करेलू एतामें समझी शको नेक्स्ट क्वेश्चन डिफरेंस बिट्विन सेंटरोइड एन सेंटर ओफ ग्रेविटी आप बन्ने वच्चे नो तफावत सु छे ए आपने लखे उपर एंगलिश मा लखेलू छे अने नीचे गुजराती मा लखेलू छे एग्जाम ने अंदर कोई-पन एक लेंग्वे लखे देवानी बने निचाप लागा उचर्चा कलिया प्रमाने अने सेंटर ओफ ग्रेविटी आटले चेनी अंदर मास चे चे ए जियां आगर केंदरी थेल होए दाकला दरीके क्यूब, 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 स्फियर आब दी जे थ्री दैमेंशनल सर्फ अने तरी जो डिफरेंस लख होए तो एग्जांपल लखी शको, स्क्वेर, सर्कल, ट्राइंगल आ बदानु जे मध्यकेंदर चे एनी नानकरी फिगरपा ड्रो करी शको, छेथी करी ने उलागे क्ये तमने कंसेप्ट क्लियर चे आने 3D माटे क्यूब, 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 क प्रो करवानू, 3D स्केच ड्रो करवानू, क्यूब, बेलेके संगन, लंबगन, स्फियर, चेथी करीने एग्जामीनर जे छे, यह पुरा-पुरा मार्क छे, आपनने आपी शके, हवे बे थीरी बाकी छे, पेलू, एक्सिस ओफ रेफरेंस एट ले सूँ, सपोल्स कोई आवी ते एक शेप आपेलो छे, उल्टो टी शेप छे, एने बे रेक्टेंगल थी बने लो छे, आवी रित्याम, तो इमा सौथी निचे नी बाजुए एक लाइन ड्रो करो, एने क्यवाई एक्स एक्सिस, और दाभी बाजुए, एक्स्ट्रीम लेफ्ट, त्यां गड़ेक उपी लाइन ड्रो करो, एने क्यवाई एक्सिस, तो आजे बे एक्सिस छे, जेनी साप एक्समा अपने आप फिगर जेचे, एना बद्दा पॉइंट ना याम नकी करिये, एने क्यवाई एक्सिस ओफ रेफ्रेंस, आवी रित्याम, दाखला तेने एक टी शेप छे, एनू से आए एक्स एक्सिस और याए एक्सिस एने क्यवाई एक्सिस ओफ रेफ्रेंस, शब्दो मा लखोई तो आवी रित्या लखाए, कोई पन आकरुती ना मध्य केंद्र, अत्वा गुरुत्व केंद्र नो अंतर, कोई चोकस अक्ष नी साप एक्समा मा मापवाँ आवे छे, आ Formally, it is the leftmost and bottommost line of the given shape, कोई पन शेप आपेलो होए, एन्नी साथी नीचे नी बाजु एक लाइन ट्रो करो, अन्नी साथी डाबीज बाजु नी छेले, एक लाइन ट्रो करो, आ बन्देने एक्सिस ओफ रेफ्रेंस, अत्वा अनुसंदान एक्सिस केवाँ मा आवे, छे, आ बे हवे, आ शेप नी अंदर, एक्स एक्सिस आवेडिते ड्रो करिया अपड़े, ओरीजिन पॉइंट ओ, राइट, हवे, अहिया जो तो में लाइन ट्रो करो, तो आजे शेप छे, एन्ना एक सर्खा बे भाग थाई जाई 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 शब्दों मला खोई तो आवेडिते लखाई, the axis which divides the shape into two similar equal parts is called as axis of symmetry, अत्वा कोई पॉण आक्स दे छे, जे आक्रुती ना एक सर्खा बे भाग करे, ते अक्स ने सम मिती अक्स केवाई छे, अने एनी अंदर बिजू शब्दों मला खोई तो आवेडिते लखाई, cg is located on the axis of symmetry, कोई पॉण क्षेत्रा केंद्र होई, ए जे axis of symmetry होई, सम्मीत्यक्स होई, एना उपर रज आवेलू होई, center of gravity, एले आवीरते कोई पॉण फिगर होई, एना एक सर्खा बाग थाई जाई, तो center of gravity आ लाएन उपर रज क्या कसे, एले x बार सोधवानी जरूर नथी सिधू म पेला simple example जोईसू, आने त्यार पची दिरे दिरे difficult example जेए छे, ए अपला गरता जोईसू, पेलो example, एकदम simple छे, टी उल्टो टी शेप आपेलो छेनू प्षत्रा खेंद्रस होदो, तो आ टाइप नी figure जियारे exam ने अंदर पूछाए, त्यारे साउथी पेला, ए फिगर ना non-geometrical shape एमा भाग करी देवाना, दाखला तरीक आविर्टाम, बे लमचोरस बनी जिया, जो आज ये figure छे, बे लमचोरस ने बनेली छे, बरबर आविर्टाम, लमचोरस, चोरस, स्क्वेर, ट्राइंगल, कोई पन शेप होई शाके, आने त्यार पची एक्सिस ड्रो करवानी सौथी नीचे नी बाजुए एक्स अक्सिस, आने सौथी डाभी बाजुए येक्सिस, आविर्टाम, अने ओरिजिन पॉइंट ओ, येनू मद्या केंद्र जेचे, ओरिजिन पॉइंट उद्गम बिंदू, ओ ये आउसे, हुए आपने जे बे भाग करेला छे, रेक्टेंग ए बन्ने ना एरिया फाइन करेलो, आतो आवडिज एनू ख्षेत्र फट, दाक्ता तरीके एक्स रेक्टेंगल नमर 1 छे, एनू ख्षेत्र फट चे, एरिया 1 एसू थसे, फोड़ा 40 सेंटेमीटर चे, उँँचे 10 सेंटेमीटर चे, अथव 10 मिलीमीटर चे ये यूनिट से एवन बराबर 40 गुणिए 10 बराबर 400, पर अब सेंटेमीटर आपेलो वेतों सेंटेमीटर स्क्वेर लखवानू ना पेलो वेतों लखवानी आवश्यक्ता ना थे, आवे एवी जरीते रेक्टेंगल नमर 2 छे पीडा कलनू रेक्टेंगल छे, एनू एरिया फाइन करो, क एना x याम और y याम शोधवाना चे, तो x याम शोधवा माट अहिथी वी लाइन डरो करो, आवी रिते आम, और y-axis थे एनू डिस्टन्स फाइंड करो, आ डिस्टन्स, तो आ टोटल डिस्टन्स चालिश चे, तो आ वच्चे नू पोईट वोए, तो आ डिस्टन्स केरलो थाए, 20 थाशे, तो x1 बराबर लखी दीजे, 20, ठाइजिवा, थे यू, सिंपल, हवे एसू करीशू, एना y याम फाइंड करो, आ पोईट नमबर 1 चे, एना y याम, एला डिस्टन्स थाशे, एला डिस्टन्स थाशे, एला डिस्टन्स थाशे, अहिते आ डिलाइन डरो करो 5, 5 यूनित, थाए, 5 सेंटिमेटर, एला x1 ने y1 भी मड़ी गया, हवे एउज रिते आप, से रेक्टेंगल नमबर 2, एना x याम और y याम फाइंड करो, तो पोईट नमबर 2 आहीं आचे, तो एना x याम फाइंड सू थाशे, एला डिलाइन डरो करो, आवे रिते आप, ए एला आ अंतर, ए अंतर केटलू थासे, ए अपले गणवान थासे, जो के विरते गणीश हूँ, आ डिस्टन्स 10 आपेलू छे, आ टोटल डिस्टन्स केटलू छे, 30 छे, तो आ डिस्टन्स केटलू थाई, आ रेड लाइन थेन्या वजचे नू अंतर, 30 by 2, एले के 15 थासे, त x2 मढ़ी जया, x1 मढ़ी जया, हवे सिंपल छे, एक अज एक्वेशन आपने याद राखवानू छे, x bar is equal to a1 x1 plus a2 x2 divided by a1 plus a2, आए एक्वेशन आखागाम ने आवर्थू होसे, कराम क्या निपला पना आपने आ थियरी जेचे, एनो अभियास करेलो छे, आया बदी वेल् 1000 divided by 7000, एटले 20 mm आउसे, in fact, आ फिगर जेचे, सिमेट्रिकल छे, एले x बार छे, एक कल्कुलेट करवानी आवशकता ना थी, ए 20 जाओ से सिधू पन तमें लखी शको, और आपने प्रेक्टिस माटे आ मिथोड बिदेली छे, जेती करेनी कल्कुलेशन करवानी पाण प्रे लखेलू जे, 8 to 8 ले 300, y to 8 ले 25, ना चेदमा 400 बता 300, एटले आउसे सिंप्लिफाइ कर सो, तो आंसर आउसे 13.57, that is the y-bar of given reverse t-shape, आटलू थाई जाए, त्यार पछी हजी एक स्टेब बाकी रेचे, सूचे के आजे x-bar और y-bar छे, एन्ना या फिगर नी अंदर लोकेट कर लिशू, तो एन्ना माटे सूथी पेला x-bar वालू डिस्टंस लेए, 20 mm, आने या उपीला एंट्रो करीदो, जो आ वरिता हम, आ उपीला एंट्रो थे गई, आने y-bar बराबर छे 13.56, तो आहीं थे y-bar क्या आसे, y-distance क्या आवे, आहीं क्या क्या आवे, तो 13.57 जेतला आंत गेट करवानू रेसे, I hope it is clear to you, BJ example, L shape, आपन सिंपल छे, जो आ टाइपन शेप आपेलो एटले, सौथी पेला, नोन जियोमेट्रिकल शेप निंदर आपने भाग करी देए, रेक्टेंगल नूमबर 1, रेक्टेंगल नूमबर 2, आने त्यार पछी, x-axis औने y-axis ड्रो करो, सौथी निचे 22, x-axis, origin.o, आने y-axis, आटलो तो बदा नावड़ से, अने अहीं सेंटर ओफ ग्रेविटी मुकी दो निचे नूजे लमचोरस चे, एनू सेंटर ओफ ग्रेविटी 1, आने उपनूरम चोरस चे, एनू सेंटर ओफ ग्रेविटी 2, 1 अने 2, हवेसू स्टेप a1 अने a2, तो रेक्टेंगल दाबर 1 छे, एनुक्षेत्र फड़ केटलू थाई, 40 गुणिया, 10, लमबाई गुणिया पोड़ाई, एलला लमचोरस नुक्षेत्र फड़ थाई, तो a1 बराबर आउसे 400, अने a2 इना बरबर सू थाशे, जो वीड़ से 10 एमें, हाय चे 30 एमे तो वाइं थी उबी लाइं ड्रो करो, तो आभी वच्चेनो इस्टन्स जेचे, एने के वाइं X1, तो यह केटलू थाई, टोटल 40 चे, तो वाइं थाई, 40 गुणिया, 20 अमें, तो X1 इस इकली तू 20 अमें, तो X1 इस इकली तो 20 अमें, तो यह जिक्रीते एना Y-म, Y-म सोथ एवी रिते X2, आ टू नंबर नू पोइंट छे, एनू सेंटर अफ ग्रेविटी, तो आइथी UB लाइं ड्रो करो, तो आवी रिते आ डिस्टन्स जेचे, ने केवा X2, आ डिस्टन्स जो आ, तो यह केटलू थासे, आ टोटल डिस्टन्स चे 10, तो आ थासे 10 बाइ 2, एटल अंथर, ए केटलू थाई, तो जो आ डिस्टन्स 10 जे, आ डिस्टन्स केटलू थासे, वीचारो टोटल हाइट 30 जे, तो आ डिस्टन्स थासे 30 बाइ 2, एलेके 15, तो 15 प्लस 10, so Y2 is equal to 10 प्लस 30 बाइ 2, एलेके 25, 10 प्लस 15, एले 25 थेग्यो, Y2, X2, X1, Y1 मडी गया, A1, A2 अप बदी वेल्यो मुखी दो, A1 अटले 400, X1 अटले 20, A2 अटले 300, X2 अटले 5, डिवेद इद बैए A1 प्लस A2, एले आ डिस्टन्स, एलेके 25, 10 एलेके 25, 10 प्लस 15, एलेके 13.57, तो X बार मडी जी 13.57, चे यूनिट आपे लावोई, ते, आंसार नूंबर 1, अवं पहते य बार मांते शूप रिसू? अहीं वेल्यू मुखो आमा, यह भूल न थाए, एटला माटे आवीटी ते ब्रद्दा स्टेप लगवाना, जो a1, x1, y1, a2, x2, y2 आए, पचि आए, एक्वेशन लगवाना, यह भूल दी वेल्यू लखी देवाने, a1, y1, a5, a2, 300, y2,25, σचर्द मा, 400, वत्ता 300, यह अंसर आउसे, 13.57, तो y बार पाण मड़ी गया, अवे, x बार अने, y बार आ बनेना, फिगन इंदे लोकेट करोवाई, तो सू करू आए एकस बार वाडी लाइन 13.57 जेरला डिस्टंस आगर रूपी लाइन ड्रो करो आए टुदर स्केल ड्रो करवाने जरूर न थी पन लमसम स्केल मेंटेंट थावा जुई है एले के जो आँ दस चे तो दस करता वदारे जमनी बाजुए होँ जुई आए दस न अंदर आएक लाइन 13 आ करी शकाई तेर चे दस करता वदारे जोई एले थोड़क जमनी बाजुए आउसे ए विरते वाई बार यह उपर आउसे आविरते आम आबेज यह क्रोस थाए तो आथे कि वहनू सेंटर ओफ ग्रेविटी एले सेंटर ओफ ग्रेविटी फिगर नी बाहर पॉण होई शके छे एव जरूरी न थी कि फिगर नी अंदर जोई ए बार नी बाजुए पॉण होई शके छे इस आंसर नमबर 2 नाव क्वेस्चन नमबर 3 T-shape एना डैमेंशन आविरते आ पेला चे 40-10, 30-10 तो सौथी पेला बे लमचोरस मा भाग करी दे लमचोरस 1, रेक्टेंगल 2 और त्यार पची एने एक्सिस ड्रो करी दो X-axis और Y-axis सौथी नीचे नी बाजुए और सौथी दाभी बाजुए आप बे एक्सिस ड्रो थेगे त्यार पची नीचे नू जी रेक्टेंगल छे एना आपने नंबर आपी ए नंबर 1 और उपनू रेक्टेंगल एना नंबर आपी ए नंबर 2, राइट? 1 और ने 2 आ बे थेग्या, हावे आ बेई जे छे एना एरिया फाइन करीलू 4 रफड, A1 रफड, एले 30 गुणिया 10 च्यो था से ने? आणने 2 रफड, एले 40 गुणिया 10 एले 400 आटलू तो बदा ने आवड़े मातर एरिया फाइन करवानों छे एनू खड रफड फाइन करवानों छे हवे X1 फाइन करू होए तो आ डिस्टनस था से अन्ना जे नीचेनु लम्चोरस चे एनु ख्षत्रकेंदर 1 अहया चे तो त्यां थी y axis वचेन वंतर आ ब्लू कलर नी बे लाइन वचेन वंतर तो केटलू थाई जो टोटल 40 चे तो 40 नाढ़ता 20 एला 20 थाशे तो आ टोटल डिस्टन्स आपए लूचे 30 तो केटलू थाई 30 आटले 15 तो y1 थे ग्यों y2 थे ग्या अहवे x2 तो जो अही थी वचे लाइन द्रो करो वह दिस्टन्स एला वाईटू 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 बारबर किला थासे ज्यकनुम पड़ से टोटल हाइट छे 10 तो आईट थासे 5 अना आपेलू रूचे 30 सो 3 स्वत्ता 10 ना चिद मा बे यहलो के 10 ना चिद मा बे एडले 5 तो 3 स्वत्चा 5 अटले y2 थासे 35 पातरी स्थेग्यू आवे x बार माटनों equation जाहिए आपले गणे लोतु जहें मापले करेई जहें जरीत करी देवानू इले x बार आउसे 20 mm अने asymmetrical figure चेले सिदूत पांता में लखी शको x बार is equal to 20 mm अने y बार माटनों equation आपे लखी देजे इमा बदी value लखी दो यहलो y बार आउसे 26.43 units अवे आप बनने point चे अने figure नींदे लोकेट करो आउए आवे ते लोकेट करी शकाई x बार 20 अने y बार is equal to 26.43 अया भच्चे नीबाजुए आउसे अन्सार अवे बार माटनों नुम्बर 3 अत्य अर्सुदी बदा बस सर्वालाज करेलाजे क्या रेक बार्दा की पान करवी पडे तो इना विशन ग्जम्पल पान आपना आपना आपर जोईसू एक आई सेक्षन आपेलू छे आविर्थे, irregular आई सेक्षन एमाँ फिगर न थी आपेली, सिधर शब्दों माज आपेलू छे एन आई सेक्षन हेविंग अपर फ्रेंज 20 cm by 2 cm एन लोवर फ्रेंज 40 cm by 4 cm वे भी 30 by 2 फाइन आउट सीजे तो जो शब्दों माँ पेलू उए तो शवत्ती पेला आपणे आई सेक्षन केवर छे खबर होई छोई आएक आई सेक्षन छे एमाँ ूपर नी फ्लेंज एल्या आउपर नी फ्लेंज आणए के वाँ निचे नी फ्लेंज अन्या बेई फ्लेंज ने जोड़ती जे वच्चे नों शेव चे एने केवाई वेब तो उपन ये फ्लेंज नी विट्था पली चे 20 cm अन हाइट आ पली चे 2 cm जो पहली दान मा पहलूचे एन आई सेक्स है नहीं हेविंग अपर फ्लेंज 20 बाइ 2 एले थे ग्यू पचे आपली चे लोगर फ्लेंज एले का निची नी फ्लेंज एनी पोड़ाय आपली चे 40 cm हूँचे आपली चे 4 cm आपली चे अन्ने वेब आपली चे वेब इस 30 cm बाइ 2 cm तो 30 cm क्यों डाइमेंशन हो अज़ अवे आ प्रोब्लेम स्वल करवा माटे साथी पेला सू करी सू तरह न नोन जियोमेट्रिकल शेप रेक्टेंगल नमबर 1 रेक्टेंगल नमबर 2 रेक्टेंगल नमबर 3 तरह लम चोरस थी गया साथी नीचे नी बाजुए एकसेस ड्रो करिए OX अने साथी डाबी ब अने साथी आ प्रोब्लेम स्वल करिए OX ने थाबेंगल नमबर 2 रेक्टेंगल नमबर 3 यहा से तरह न रेक्टेंगल थी गया अवे या थ्रने तरह नाक शत्राफ फॉल करी लो एने एरिया फाइन करी लो तो एरिया फाइन करवा माटे सोती पेला लखे ए एवन तो नानक निचे नो जे लमचोरस चे, एनो ख्षेत्र अफड़ता से 40.4, एल एक्सोसाइंट, अने सेंटिमेटर आपेलू छे, एल आपने या सेंटिमेटर स्क्वेर लगवानो, यूनीट ठास लगवानो, जो नव आपेलो तोज नहीं लगवानो, अहिया जो सेंटिमेटर लखेलू यूनीट लगवानो, अहिया घणां बदा विद्यार्थियो फूल करता होई छे, यूनीट नथी लगता, तो एक्जामीनर जे छे, एनो एक मार्क्स काट करी शक्याचे, अवे रेक्टेंगल नमबर टू, एनो ख्षेत्र अफड़ा फड़ा फाइन करू होई, तो सु यूनीट लगवानो, तो एक्जामीनर एक्सिस चे, यूनीट लगवानो, तो एक्जामीनर फड़ा फाइन करू होई, तो जो आप्रोब्लेम ने अंदर, आ सेमेट्रिकल एक्सिस चे, अहींति उभीलाइन ड्रो करो तो अन्या एक सर्खा बे भाग थाई छे एकस बार फाइंड करवानी जरूर ना थी एकस बार सिदूज मढ़ी जोसे 20 mm जो टोटल चालीज छे तो त्रणी बिंदू उभीलाइन उपर से तो आ डिस्टंस जेचे 20 mm थासे एकस वण एकस टू अने एकस टी तरनी वेल्यू 20 cm थासे अपके यहला लखी देए एकस बार इस इकोल टू 20 cm एकस बार इस इकोल टू 20 cm हब यह वाईवन फाइड करवा जे तो आज यह पोइंट छे एना यहां सुआ है जो अहीं थी आम हाइट माप होता में आ पॉइंट थी एक सक्स वच्छे नवंतर तो टोटल चार सेंटिमेटर चे तो आ डिस्तंस था से बेसेंटिमेटर यला वाई वन बराबर बेसेंटिमेटर वाई टू बराबर किरला था से तो आ टू नंबर नू पॉइंट चे त्यां थी एक सक्स वच्छे नवंतर तो जो आ चार चे आ टोटल त्रीस चे तो आ अर्दू गरतो किरलो थाई पंदर था से पंदर बता चार यला किरला थाई 19 सेंटिमेटर 4 प्लस 30 बाई 2 एला 19 सेंटि आ पोइंट जे चे एना याम सो थासे याम तो जू चार वत्ता थीस वत्ता आ बेन वड़ दू एला डिसनस जे चे एक थासे तो यह 4 प्लस 30 प्लस 2 बाई 1 एले 1 एले 35 सेंटिमेटर यह थासे तो यह भूल थावानी शक्याता चे तो यह भूल ना था यह माकास देआन दाक पानू x1 y1 x2 y2 x3 y थी फाइन कर लिगा अवे तो आखा गाम ने आवड़ से एकस बार इस इकोल टो यह 1 x1 प्लस 2 x2 प्लस 3 x3 डिएड़ बाई 1 प्लस 2 प्लस 2 प्लस 3 चेटला शेप होई एटला नंबर यह लगवाना यह त्रोन शेप चे ले तो चार शेप होई तो चार वकत लखवानू आए एक क्वेशन तो लखी देवानू कई पन्नो आवड़े तो अवे निंदर वेल्यू मुखी देजे जे एवन बराबर एकसोसाइट एट्टू बराबर 60 एट्री बराबर 40 x1 x2 x3 20 एले x2 बार तो 20 जाओ से एगणवानी चुरूर ना थी वाई बार मा प्लस a2 प्लस a3 तो यहनू आणसार आउसे 11 cm तो वाई बार थे गियू हवे ए वाई बार जे मड़ी जाए एटले एने फिगर नी अंदर लोकेट करवाना तो के वीचत करसो आई थी आ एकससी त्या थी अग्यार सेंटीमीटर उपणी बाजिवे आडी लाइन रो करवानी यहनू center of gravity आया क्या कावसा राइट पाच में एकसमपल जो आओश यह पापेलू छे यहनू center of gravity फइन करो डाइमेंट्सोंस बदा आपेला चे 8 cm, 2 cm, 16 cm, 2 cm अने 12 cm थिकने से आपेली छे 2 cm तो आनू center of gravity फइन करो हुए तो south ही पेला आविरत लमचोरस मा भाग करी देजे 1, 2 अने 3 आ त्रान लमचोरस मढ़ी गया x-axis अने y-axis ट्रो करीदो, south नीची इनी बाजो ए x-axis and left side ने अंदर y-axis आटलो तो बदान आवल से ज, center of origin .o अने आजे त्रान रेक्टेंगल छे, लमचोरस चे एनू प्षेत्र फइन करीडो रेक्टेंगल नंबर 1 एनू center of gravity यहां से, रेक्टेंगल बर 2 एनू cg यहां से, रेक्टेंगल नंबर 3 एनू cg यहां क्या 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 से आ त्रणी ना चेत्राफोल फाइन करवाना है, तो a1 बराबर केटला आवसे, आ सोड वीट थेनी सोड थासे, हाइट बे थासे, तो आ सोड गुणियां बे एकले 32 cm2 अवे लम्चोरस 2 छे, यहां भूल्थ वानी समफावना छे, चो आ टोटल हाइट बार चे, आ बे चे, तो आ पीडा कलननों जो लम्चोरस चे नी हाइट केर लिए थाए, 12-2 एकले 10, बरवर, तो 10 इन्टो 2, that is the area of yellow rectangle, यहां गणे बदा विदियार्थियों बार गुणिया चे, चो बार गुणिया बे करो तो आ विट कटी जाए, आट ना बदले छोत ही जाए, तो आसी जी पॉइंट नबर 3 खसी जाए, अपना आ रिते बाग करे ला चे, तो आ विटे ले जे, एटों मड़ी ग्यू, हवे ए3, आ हैट गुणिया बे एटले 16 स्क्वेर, युनिट लग्वाना, एवन एटो, एटरी मड़ी जा, हवे एकस वन, एकस टू, एकस त्री फाइन करो, तो एकस वन, आई या आउसे, आ पॉइंट ना एकस या आम फाइन करवाज, एला आ डिस्टन्स, तो जो टोटल 16 जे, तो आ हाफ डिस्टन्स केतलू थाई, 8 थाई, आ सेंटिमीटर, वाइवन केतला थासे, आ टोटल हाइट 2 छे, तो टू ना अर्दा, एला वाइवन बराबर थासे, 1 सेंटिमीटर, एकस वन, एकस टू, एकस टू, एला क्या आ टू ना मनू पॉइंट छे, एना सेंटर ओफ ग्रेविट ना जाम, एला इंथी विलाइन ड्रो करो, तो त्यां थी y-axis वचे नू डिस्टन्स फाइन करो, तो आ टोटल डिस्टन्स टे बे, बरबर आ डिस्टन्स थाए, एक, आ डिस्टन्स टे छो, तो 6 प्लस 1, एटले 7, अथवा टोटल डिस्टन्स 8 छे, 8 मा थी आ वन, बाद करो, एटले 7 थी जासे, एला एकस टू बे, फ्ले 6 था से वत्ताबे, नीचे नू एक नमब हनू ders चेनी했던 हैट 2, एला वाई 2 बराबर था से 2 प्लस 12 रख़़ग्ट तो एटले 8 मा थी 0 पहन करो įा 10 थी जोटल अ पंड बृ1 था से, वत्ताबर चेनी consideration, तो सो 10 ना श्टन्स थू मा बे एटले 2, पांच ए बत्ता से 4 सेंटीमिटर फो एक्स त्री इकोट पूर सेंटीमिटर वाइ थ्री मा ध्यां राखवान। जो में बूल थावानी संभावना चे वाइ थ्री एकले आ बिंदुना वाई याम आ उपू डिस्टन्स तो आखे लूचे बे वत ता बार एल्ले अइया सुधीनो डिस्टन्स थ 13, y3 मढ़ी गियू, अवय तो बदाने आवड से, x bar is equal to x1, a1, x1 plus a2, x2 plus a3, x3, and y bar is equal to, यहां बदी वेल्यू मुखी दो, यहले x bar बराबराव से 9.59 cm, आने y bar माटेनू equation लखीलो, यहां बदी वेल्यू मुखी दो, यहले y bar बराबराव से 5.59 cm, यूनिट खास लखवाना, अलग बदसमी वखत में कहलू छे, पन च्वता पन विद्यार्थियो एग्जाम निंदर यूनिट लखता बुली जासे, आतलो उसा ही जे त्यार पच्चेनू center of gravity दे में लोकेट करी शको, आ डिस्टन्स जेचे, x bar और y bar आये मुखी दो, अहिए अगर center of gravity आउसे, यहले x distance जेचे, x bar थासे 9.59 cm, और y bar यहले उपू distance थासे 5.59 cm, and this is the center of gravity of figure number 5. चट्टो एक्जाम्पल, आ एक्जाम निंदर पूछा यलोचे, आ कुरुती मा दर्सावेल आकार नू center of gravity सोदो, तो आजे प्रोब्लेम छे, यहनी अंदर एक circular shape आपे यलोचे, सूथी पहला निचे नी बाज़ो, x axis ड्रो करो, o x, और y axis ड्रो करो, o y, यहनी origin point o, यहां हो से, right, हुए in a non geometrical shape, triangle number 1, अविरत्या, एक number 1 triangle, बरबर, बच्छे आप यह नंबर जे इचे आ लंप चोरस, बरबर, यहना माप सुआ से, width 500 में थासे, और height थासे यहना diameter जटली, आ पंचो तेर छे, तो पंचो तेर वच्छा पंचो तेर, एटले, 200 एनी height थासे, rectangle number 2, एले ना माप सुआ थासे, 500 by 150, अन्य त्रीजो शेप जेछे, ए आ सर्कल, सेमी सर्कल, एनू सेंटर अफ ग्रिविटी अजया क्या कसे, cg1, cg2, cg3, त्राने सेंटर अफ ग्रिविट अन्य सेमी सर्कल, अन्य त्राने ना एरिया फाइन करवा, बरवर, त्राने नू क्षेत्र फड़ फड़ फाइन करवानू, तो पेलू A1, आ त्रीकोण चे, काटकोण त्रीकोण, एनू क्षेत्र फड़ माटे नू सूत्र हसू छे, एक दूत याउस गुणिया पायो अन्य स्क्वेर, अन्य स्क्वेर, बदा माप जेए छे, मिलिमेटर माप एला छे, तो A1 मड़ी जिए, हावे A2 केतला था से, 500 बाइवन फिफ्टी, एले के 75 000 mm स्क्वेर, A2 मड़ी जिया, A3 केतला था से, आज ये हाफ सर्कल छे, एनू एरिया गणो वोई, तो के विरत रेडियस आपली चे 55 mm, तो वर्त रोड़नों ख्षेत्रा फड़ बराबर पाई र स्क्वेर, अन्य सेमी सर्कल छे, एले अर्थ वर्त रोड़ चे, तो एनू ख्षेत्रा फड़ था से, पाई र स्क्वेर बाई 2, एले एले 8831 mm स्क्वेर, A3 मड़ी जिए, हावे X1, आ X1, पॉइंट नमबर वन चे नू सेंटर फड़ ग्रेविटी, ए अफाइन करू वोई, तो A के तलू थाई, तो A था से 2 बाई 3 इन्टू बेज, जो आ वन पॉइंट थी, आ डिस्टनस थाई, B बाई 3, तो आ डिस्टनस के तलू थाई, 2B अपन 3, राइट, एले 33.3 mm था से, X बार, X1, Y1 पॉइंट लू था से, हाइट बाई 3, टोटल हाइट छे 150 mm, तो 150 बाई 3, एले 50 mm था से, एले X2 के ला था से, आ पॉइंट नमबर 2 छे, एनू सेंटर फड़ ग्रेविटी के यहां से, तो जो A डिस्टनस था से 250, तो टोटल थाई 250 वत्ता 50, एले 300 mm, एले X2 मल पॉइंट थी, Y-axis वच्चे नवा अंतर, तो जो ओ, आ डिस्टनस जे चे, आ डिस्टनस, आ रडिस वाळू, ए था से 4R upon 3π, प्लस 500 प्लस 50, एले लग्वोई तो आम लखाई, 50 प्लस 500 प्लस 4 इंटु रडिस अपॉन 3 इंटु पाई, रडिस आ पर लीचे 75, तो 4 इंटु 75 ओपन 3 इंटु 3.14, एले आंसर आउसे, X3 is equal to 581 mm, एले X3 मड़ी गया, अवे तो बद्दा ने आवड से सुण करवानू छे, Y3, Y3 एटले आउपू दिस्टनस, एले तो ओविएसली 75 इट था से, कराण के रडिस आपली छे, तो त्रणे डिस्टनस मड़ी गया, अवे ए इमेधी में गणत्री करवानी, और आ प्रूब्लेम बग्दाये खास जाते गणवानों छे, और पछी तमारों आंसर चेक करवानों छे, आए एकस बार बराबर 317 mm आववाज जोईए, और या घणा बदा विदी अर्थियों ने भूल थाई छे, आंसर चुदू आवे छे तो आ इरिदी अा बिदा स्टेप् चेक करीलो, एरले एकस बार मढी जासे, और वाईबर फाइड करूँ आमाट्ये एक्वेशन लग्खिये, वाईबर is equal to a1y1 plus a2y2 plus a3y3 divided by a1 plus a2 plus a3, बदी वेल्यू मुंही दो a1y1 a2y2 a3y3, जे अर आंसर आउसे y इस एकोल to 73.93 mm हावे आब ऐ एक्स बार औने वाइबार छे एने फिगर निंदे लोकेट करीदो आविरते आम आ एक्स बार औने वाइबार एला आ थे ग्योएनू आना तो डू सर्क्यूलर होल पाड़ेलू छे आ टाइप नो प्रब्लेम पुछाए तो अस्वों करो तो एना माटे साथी पेला निचे ने बाजू एक्स अक्स बार करीदो आपने जम करिये चेविज रिते प्योपणा शेपनू होल पडेलो खेल दो प्रोसेस सेम आउसे तल Понे ला बने शेपना 20191 अवाज एक्स वन चुपशसी आ एकस्टने वाइट्वाइटू फ्राइन करिएलो पचिएमा ऑह फ़र्क पल से जो अजीं है सर्वळोनी थी करवानू बाध बाकी करवानी छे स्टनके माटीरियल काट थाई जे बाकी बद्धूज सेम आऊ से X1, Y1, X2, Y2, X3, Y3 बद्धूज सेम आउसे मात्र एक्वेशन में फर्क पल से X बार बराबर A1, X1, minus A2, X2, divided by A1, minus A2 और Y बराबर A1, minus A2, Y2, divided by A1, minus A2 आए एक्जाम्पल जेचे यह मारा गणवानू छे प्रना तियर श्रमाई हो छो छे आटलू फ्रेम बनावी ने मुखी दिदी छे जो आए तमने समझावी दो कि आनू सेंटर ग्रिविटी दारो का यहां छे बराबर तो X2 थासे आप्वेशन थी यक्षिस बच्चे नू अंतर यह आपेल वह से, शेंक माथी बदा राइमेंशन आपेला से नाव बर्चे तमारा फाइन करवानू रेशे तो आने एरिया जेशे वर्तुर नो फाइन करवानू पाई आर स्क्वेर परती तो आरितर जेशे आटा एपना प्रब्लेम पन आपने स्वोल करी शक्ये तो आई रिते ंनू सेंटर अफ ग्रेय विट्ई आउसे सरकल शेंटर अफ ग्रेय विट्ई इंहाँ से आने बात बाकी करी? आने आंव सेंटर फाइनली आपने फाइन करी सक्ये शू तो मित्रो carbsवाग नियंदर आना स्रिवे ना जे प्रब्लेम शे छे यह आपने सोल करी शूँँ वह प्राप्रका नो प्रब्लेम होए तो कमेंट बोक्स ने इंदर लखी शको जो थेंक्यू, थेंक्स फर वचिंग, श्याद बेस्ट